अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट। सो आज हमारे पास है एक बहुत ही इंटरेस्टिंग स्टोरी और ये स्टोरी आपको बताएगी कि कैसे हम इमेजिनेशन की तरफ लेके जाते हैं बच्चों को और ऑथर्स कितने क्रिएटिव तरीके से आपको एक रियलिस्टिक फिक्शन की तरफ ले जाते हैं। रियलिस्टिक फिक्शन क्या होती है? Definitely it's imaginary story, लेकिन इसके अंदर जो इवेंट है वो आपकी ज़िंदगी में हो सकता है। इसके अंदर जो कैरेक्टर्स हैं वो एक्चुअली हमारी आम ज़िंदगी में हमें नज़र आ सकते हैं और इसके अंदर जो एक्शंस हो रहे हैं, हो सकता है हमने उन्हें एक्सपीरियंस किया हो या आम क्लासरूम में वो हमें एक्सपीरियंस हो भी सकते हैं, बच्चों को भी हो सकते हैं। So it is actually a realistic fiction and it is a imaginary perfect story for kids. No, अब हम देखते हैं इसके अंदर कि ये है क्या। सो, इस कहानी का नाम है the dot. It's actually is written by Peter Reynold और इस कहानी के अंदर एक इंपॉर्टेंट कैरेक्टर है एक छोटी सी बच्ची का जो कि स्टूडेंट है और उसकी ड्राइंग टीचर ने उसे असाइनमेंट दी हुई है कि उसने कोई ड्राइंग प्रोड्यूस करनी है। बच्ची का नाम है वास्टी। अब वास्टी जो है वो बहुत देर से बैठी हुई है और सोच रही है मैं क्या ड्रॉ करूँ। अब ड्राइंग उसका डेफिनेटली कोई एप्टीट्यूड नहीं है, जो कि हमें कहानी पढ़ेंगे तो आपको समझ आ जाएगा कि वो एप्टीट्यूड उसका नहीं है। और वो बहुत उदास बैठी है, बहुत देर तक बैठी रहती है, कोशिश करती है कि वो कुछ ड्रॉ करे पर वो कुछ ड्रॉ नहीं कर पाती। इन the mean while उसकी टीचर आती है। सो आप देख रहे हैं कि वैस्टी उसकी टीचर दोनों फिक्शन करेक्टर हैं, but they can be real as well. So teacher उस पेपर को देखती हैं जो वैस्टी को दिया गया था कि जिस पे उसने ड्राइंग करनी है, और टीचर कहती हैं कि हम्म इट्स स्टिल ब्लैंक और ये बिल्कुल ऐसा लग रहा है कि जैसे आपने शायद स्नो, बर्फ़ इसके ऊपर ड्रॉ की है। सो, वास्ती जो होती है वो अपनी टीचर की जो है कमेंट को समझ जाती है और वो कहती है कि इट्स अ गुड कमेंट, लेकिन मैंने कभी ड्राइंग नहीं की और मैं ड्राइंग नहीं कर सकती और मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा कि मैं क्या ड्राइंग करूँ। सो टीचर वैस्टी को इनकरेज करती हैं कि जो भी तुम्हारे जहन में आता है तुम वो ड्रॉ कर दो। सो एक्सीडेंटली या इंटेंशनली वास्ती उस पर एक डॉट लगा देती है। टीचर उस डॉट को देखती हैं और डॉट को देखने के बाद वास्ती को कहती हैं कि तुम इसके नीचे अपने सिग्नेचर करो because it is your painting. So Vasti बड़ी हैरान होती है, वो समझती है कि शायद टीचर जो है it is her negative comment to her drawing, लेकिन वो ये सोचती है कि हाँ मैं सिग्नेचर कर सकती हूँ, अपने साइन कर देती है और उसके बाद उसकी टीचर फ्रेम करके उसकी ड्राइंग को एग्जिबिट कर देती है।
वास्ती आके अपनी पेंटिंग को देखती है तो वो ये सोचती है कि ये डॉट छोटा है, मैं डॉट तो बना सकती हूँ, मैं मल्टीपल किस्म के डॉट बना सकती हूँ। Then she took a paper and start drawing dots of different colors and different sizes. Dots in black, dots in red, dots in yellow, dots in blue. और एक्सीडेंटली जब वो दो कलर को मिक्स करती है लाइक येलो एंड ब्लू को, तो ग्रीन कलर बन जाता है और फिर वो ग्रीन कलर के डॉट्स बनाती है और फिर वो वैरायटी ऑफ कलर को मिक्सअप करके वैरायटी ऑफ डॉट्स को ड्रॉ करती है। फिर वो सोचती है कि मैं छोटे डॉट्स क्यों बना रही हूँ, क्या मैं बड़े डॉट्स बना सकती हूँ? और फिर वो ढेर सारे डॉट्स बनाती है पर एक बड़ा डॉट बीच में स्पेस पे छोड़ देती है। Now her imagination is working and she started off with the dot and now the dot is actually spreading all over the canvas with extraordinary ideas. तो उसके बाद वेस्टी की एग्जीबिशन होती है और एक्स्ट्राऑर्डिनरी एग्जीबिशन होती है और लोग उसकी ड्राइंग्स को देख के हैरान हो जाते हैं। वास्ती में एक लड़के को देखती है जो हैरानगी से उसे देख रहा होता है। um, वो वेस्टी को कहता है कि you are such a good in painting, और वास्ती कहती है कि तुम भी पेंटिंग कर सकते हो। तो लड़का उसे कहता है कि मैं तो बिल्कुल भी पेंटिंग नहीं कर सकता क्योंकि मैं तो एक सीधी लाइन ड्रॉ नहीं कर सकता। तो वास्ती कहती है and then she gave him a paper और उसे कहती है कि इस पर एक लाइन ड्रॉ करो और उसे पेंसिल देती है। सो वो लड़का कांपते हाथों से उस पेपर पे एक टेढ़ी मेढ़ी लाइन ड्रॉ करता है and then she asked him sign, अपने साइन पुटअप करो, now it is your painting. Now this is imaginative process जिसको कितने ही इंटरेस्टिंग तरीके से इस ऑथर ने सिखाया है कि how we actually expand our imagination. It can start up with a line or a dot and then expand up to extraordinary imagination, extraordinary word, extraordinary creation.